नमस्का खुलेंगे दुनिया के रास राजदामा दुनिया के साथ में प्रिया ओल इंडिया मजलिस ए इताहदुल मुसल्मीन के प्रमुक असुदिन ओवेसी शनिवार को वुलडाना के मलकापूर में जनसबा कर रहे थे उनके भाषन के बीच कुछ लोगों ने ओरंग जेब अमर है के नारे लगाने शुरू कर दिये इसका वीडियो वाइरल हो गया वीडियो में लोगों को यह कहते सुना गया कि जब तक सूरत चांद रहेगा ओरंग जेब का नाम रहेगा जब यह नारे बाजी हो रही थी तब ओवेसी इन लोगों को हाथ से चूप रहने का इशारा करते नजर आ रहे थे हलाकि बाद में ओवेसी ने कहा कि कुछ नियूस चैनलर ने मेरी सभा में औरंग जेब के नारे लगाने की जूटी कबरे चलाई है मैं उनके खिलाफ केस करूँगा बिजेबी नेता किरिट सोमया ने बुलडाना एसपी सुनिल कडासने से ओवेसी की सभा में ओरंग जेब के नारे लगाने की शिकायत की थी उन्होंने नारे लगाने वाले पर कारवाई करने का अनुरोथ किया था जिसके बाद पुलिस ने वीडियो की जाच कर कानुनी कारवाई की बात कही ओवेसी ने जनसभा के दोरान तेवीज जून को पटना में हुई विपक्षी पार्टियों की मीटिंग पर भी सवाल उठाए उन्होंने कहा मुझे नहीं पता कि हमें क्यों नहीं बुलाया गया जलील ने जो मुद्दा उठाया है वो गंभी थे मेरा सावाल है कि क्या किसी प्यासे को जल्स्तरोत के पास आना चाहिए या प्यासे के पास पानी जाना चाहिए इस औरान OVC ने अलप संक्योक्यों के खिलाफ कोई बैदभाव नहीं वाली टिपणी पर पिये मोदी की आलोशना भी की है उन्होंने का सबसे बड़ा बैदभाव यह है कि भाशपा के 300 लोग सबा सांसा थे लेकिन उनमें से एक भी मुसलिम नहीं है केंदर सरकार में भी कोई मुसलिम मंत्री नहीं है ऐसे ही बने रहे हैं राजनमा दुनिया के साथ दने बाद